सो हेलो गाइज, आज का टाइम में सब लोग चाहता है कि मेरा फ़ोटो अच्छा रहता, ठीक है, मेरा फ़ोटो एक बेहतरीन अच्छा होता, ठीक है ना, एक बहुत ही शानदार फ़ोटो होता कि मतलब फेस गोरा होता और हम भी थोड़ा सुंदर दिखते फ़ोटो में। हर कोई का ये सोच होता है कि मतलब हमारा भी फ़ोटो थोड़ा सा अच्छा दिखे, कैमरा में अच्छा आए। तो आप अगर आप ये वीडियो पूरा फुल वॉच कर लेते हैं ना तो कुछ इस टाइप से फ़ोटो बनाना आप लोग सीख जाएंगे। देख सकते हैं मैंने कितना अच्छे से मतलब इतना कितना ब्लैक फ़ोटो शूट हुआ है, ठीक है ना, इतना ब्लैक है लेकिन फिर भी मैंने इसको एडिट करके और कुछ इस टाइप से गोरा किया है, ठीक है। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है, ठीक है ना। तो कुछ इस टाइप का फ़ोटो एडिटिंग आप लोगों को इस वीडियो में कम्प्लीटली सिखाने वाला हूँ कि आखिर मैंने कैसे इतना गोरा किया, वो भी वन क्लिक में किया है, ज़्यादा कुछ वो नहीं है, एक ही क्लिक में हो जाएगा। तो मैंने कैसे क्या क्या किया कि इतना फेस गोरा हो गया और ये सारा चीज़ मतलब पीएनजी हमने कहाँ से लगाया और ये सब, और इतना क्लियर फ़ोटो कैसे बना, बैकग्राउंड का कलर रिटच कैसे हुआ इतना अच्छा, सारा चीज़ आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे, ठीक है। वीडियो को ध्यान से स्टेप बाय स्टेप देखिएगा। उससे पहले आप लोग को बता दें कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो फाइनली दोस्तों, सबसे पहला प्रोसेस आप लोगों को क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, एक भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। कुछ इस टाइप से ओरिजिनल फोटो रहेगा, इसको शेयर कर लेना अपने लाइटरूम एप्लीकेशन में, ठीक है। और दोस्तों इसमें आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे सबसे नीचे एक यहाँ पे लाइट वाला ऑप्शन शो कर रहा होगा, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं लाइट का ऑप्शन है। तो सबसे पहले हम लाइट का एडजस्टमेंट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सपोजर को थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे तो हमारा फेस वाइट हो रहा है, देख सकते हैं। और यहाँ पे क्या करना है ना, कंट्रास्ट को थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है, डिक्रीज़ करना है, इंक्रीज़ बोल रहे हैं, डिक्रीज़ करना है, थोड़ा सा कम करना है। और हाईलाइट को एकदम हंड्रेड परसेंट माइनस रखना है और वाइट को माइनस रखना है हंड्रेड परसेंट और ब्लैक को भी कुछ इस टाइप से माइनस में ही रखना है, ठीक है ना। ब्लैक को 91 तक माइनस करना है और शैडो को थोड़ा सा ऐसे इंक्रीज़ कर लेना है। तो दोस्तों देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर थोड़ा सा डिफरेंट आप लोग को देख सकते हैं। अब क्या करना है, फेस को हम थोड़ा सा वाइट करेंगे, गोरा करेंगे। वो कैसे करेंगे यहाँ पे ध्यान दीजिए। सबसे पहले मिक्स टूल पे चले जाएंगे। मिक्स टूल पे जाने के बाद ऑरेंज टोन, जो कि यहाँ पे एक ऑरेंज कलर आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा और इसका सेचुरेशन थोड़ा सा कम करके और लुमिनेंस को हंड्रेड परसेंट बढ़ा लेंगे। सो देख सकते हैं अभी फेस पे हमारे गोरा तो हो चुका है लेकिन कुछ दाग धब्बा टाइप का आ गया है, ठीक है। इसको हम कैसे हटाएंगे, तो रेड टोन को सेलेक्ट करके और इसका ह्यू जो नीचे का लुमिनेंस होता है इसको हंड्रेड परसेंट बढ़ा लेंगे। देख सकते हैं दाग धब्बा थोड़ा बहुत हट गया, ठीक है, और थोड़ा थोड़ा बचा है। तो ये किस कलर का है, ठीक है ना, ये कौन से कलर का है ये बहुत जानना ज़रूरी है, ठीक है ना। देखिए आप समझिए पहले कैसे क्या क्या करते हैं। मान लीजिए यहाँ पे जो कलर है, ये कलर ये दोनों ही कलर से मिलता जुलता है, ठीक है, ये दोनों कलर से, ठीक है। तो इस दोनों कलर का हम लुमियंस को बढ़ाएंगे हंड्रेड परसेंट। हम दोनों कलर्स पे चलते हैं और लुमियंस को बढ़ा लेते हैं, इसका भी लुमियंस बढ़ा लेते हैं। सो देख सकते हैं एकदम फाइनली हट गया है, कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है ना। वाइट हो गया मेरा फेस काफ़ी अच्छे से। दोस्तों अभी क्या करना है, ग्रीन टोन पे चले जाना है। ग्रीन टोन हमारे बैकग्राउंड टोन बैकग्राउंड का है, देख सकते हैं बैकग्राउंड ग्रीन है तो हम ग्रीन टोन पे चलेंगे, ठीक है। ग्रीन टोन का क्या करेंगे, थोड़ा सा हम ह्यू को एकदम हंड्रेड परसेंट माइनस रखेंगे और सेचुरेशन को हंड्रेड परसेंट इंक्रीज करेंगे। देख सकते हैं बैकग्राउंड पूरा येलो कलर का हो गया, ऐसे करना है, ठीक है ना। अब देखिए येलो कलर पे चले जाना है और इसका ह्यू जो है ना सेचुरेशन, इसको हंड्रेड परसेंट बढ़ा लेना है। सेचुरेशन को आप लोग बढ़ा लीजिएगा। अब यहाँ पे ब्लू कलर एक आता है, देखिए तो दोस्तों यहाँ पे ब्लू कलर है, तो ब्लू कलर मेरे कपड़े से और हेयर से मिलता जुलता है, ठीक है। तो ब्लू का हम सेचुरेशन माइनस रखेंगे, इससे क्या होगा, हमारे कपड़े का कलर और हेयर का कलर एकदम ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। तो अभी बाकी इसमें किसी भी कलर टोन को छेड़ना नहीं है, सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करना है, यहाँ पे चले आना है इफेक्ट पे, ठीक है। इफेक्ट पे जाने के बाद टेक्सचर को थोड़ा सा बढ़ाएंगे और क्लियरिटी को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने दोनों बढ़ा लिया। उसके बाद से हम क्या करेंगे, डिटेल्स वाले ऑप्शन पे आके शार्पनेस को हंड्रेड परसेंट बढ़ा लेंगे। ध्यान से देखिए, अब हम डिटेल्स को बढ़ा लेंगे और मास्किंग को भी मतलब सेवेंटी वन तक बढ़ा लेंगे। ध्यान से देखिए। और नॉइज़ रिडक्शन ये जो है इसको हम क्या करेंगे, फिफ्टी परसेंट इंक्रीज करेंगे, इससे हमारा फेस स्मूथ होता है, ठीक है। और इसको हम थोड़ा सा ऐसे बढ़ा लेंगे, इन दोनों को फुल रखेंगे। So finally guys first step में देख सकते हैं फोटो कुछ इस टाइप से था और अभी इस टाइप से बना है। अभी क्या करना है, फोटो को सिंपली ऐसे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद से अभी क्या करना है, देखिए मैं ज़्यादातर काम लाइटरूम में ही करने वाला हूँ। एक ही एप्लीकेशन में आप लोगों को काफ़ी चीज़ें पता चल जाएंगी जो कि मैं बताता हूँ, ठीक है ना। विदाउट ऑटोडेस्क के हम फेस भी स्मूथ करने वाले हैं काफ़ी अच्छे से और एकदम तगड़ा टाइप का, ठीक है ना। वो सब कैसे होगा सब चीज़ आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगा। सो देख सकते हैं अभी हमारा फ़ोटो सेव हो गया। अब क्या करना है, इस फोटो को डिलीट कर से लाइटरूम से डिलीट कर देना है और फिर से इसी फ़ोटो को ऐड करना है। तो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं मैंने फिर से ऐड कर लिया उस फोटो को और फिर से सेम प्रोसेस करेंगे। ब्लैक को हम थोड़ा सा कम करेंगे और शैडो को थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे, ब्लैक को कम करेंगे, ठीक है। शैडो को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेना है और चले जाना है डायरेक्टली कलर्स वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे मिक्स टूल पे जाके हम थोड़ा सा बैकग्राउंड का कलर ब्राउन करने वाले हैं। ब्राउन कैसे होता है, पहले येलो कर किया जाता है। येलो मैंने पहले स्टेप में किया, अब येलो कलर पे हम चलेंगे। अब येलो कलर पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, इसका जो ह्यू है ना, ह्यू, ठीक है, इसको हम कम करेंगे। देखिए मैं कैसे कम करता हूँ, अभी ब्राउन हो जाएगा, देख सकते हैं ब्राउन हो गया, हंड्रेड परसेंट फुल किया तो आ, कम कर दिया। अब इसका सेचुरेशन हम थोड़ा थोड़ा डाउन करेंगे, देख सकते हैं सेचुरेशन जब डाउन करेंगे ना ऑटोमेटिक ये ब्राउन कलर में आ जाएगा और बहुत ही औसम लगता है ब्राउन कलर, क्या ही बताया यार, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है ना। अब हम थोड़ा सा फेस को और भी ज़्यादा वाइट कर लेते हैं यहाँ से, ऑरेंज टोन का सेचुरेशन हम थोड़ा सा बढ़ा लिए, वाइट भी हो गया मेरा फेस काफ़ी अच्छे से, और रेड टोन को भी हम बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि हमारे फेस पे बिल्कुल भी कुछ भी ख़राब नहीं दिखना चाहिए, ठीक है ना। अब देखिए हम फोटो को जूम करते हैं और सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे चलेंगे मास्किंग वाले ऑप्शन पे। देख सकते हैं यहाँ पे कोने में एक मास्किंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे और प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर लेंगे। जब आप लोग इस पर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे एक ब्रश का आइकन मिलता है, ठीक है। ब्रश पे क्लिक कर लेना है और ब्रश पे क्लिक करने के बाद हमको क्या करना है, अपने लिप्स पे ऐसे ब्रश करना है। देखिए मैं बता रहा हूँ कैसे लिप्स का कलर करना बता रहा हूँ आप लोगों को, वो भी लाइटरूम एप्लीकेशन से, किसी अदर एप्लीकेशन से नहीं करना है, ठीक है। इससे एकदम रियलिस्टिक होता है, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप लोग चाहें तो लाइटरूम से कर सकते हैं। तो इस पर आ गया। अब यहाँ पे देखिए कलर्स वाले ऑप्शन पे जाना है, इतना कलर करने के बाद, और यहाँ से हमको क्या करना है, अपने लिप्स का कलर जो भी चाहिए रख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये वाला पिंक कलर रख लिया और डन कर लेंगे। सो देख सकते हैं हमारे लिप्स का कलर काफ़ी औसम लग रहा है। अब क्या करेंगे, हम फेस को स्मूथ करने का काम करेंगे। फिर से मास्किंग में चलेंगे, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके ब्रश वाले ऑप्शन पे ही चलेंगे और यहाँ से अपने फेस पे पूरा ड्रॉ करना है, ठीक है। तो मैं जल्दी जल्दी से अपने फेस पे पूरा ड्रॉ कर लेता हूँ। सो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं मैंने अपने पूरे बॉडी पे जहाँ भी मेरा बॉडी दिख रहा है मैंने पूरा अच्छे से कलर कर लिया है, ठीक है। और कहाँ कहाँ छोड़ना है आप लोग ये भी ध्यान दे सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए अपने लिप्स को कलर नहीं करना है और यहाँ पे आईब्रो को कलर नहीं करना है, ये सब चीज़ें छोड़ देनी है, ठीक है ना। बाकी जगह पे आप लोग कर लीजिएगा, ड्रॉ कर लीजिएगा, पूरा रेड हो गया। अब हम क्या करेंगे, नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन आप लोग को शो कर रहा होगा यहाँ पे इफेक्ट का, ठीक है। इफेक्ट वाले ऑप्शन पे चलेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, टेक्सचर का एकदम हंड्रेड परसेंट कम कर लेंगे, इसका टेक्सचर माइनस रखेंगे। देख सकते हैं थोड़ा सा स्मूथ हो गया। अब हम क्या करेंगे, क्लियरिटी को एकदम माइनस कर देंगे, ठीक है। दोनों को माइनस करेंगे, हमारा फेस बहुत ही अच्छे से स्मूथ हो जाएगा। और थोड़ा सा डी हैच जो नीचे लिखा हुआ है इसको हम क्या करेंगे, टेन परसेंट इंक्रीज कर लेंगे, जिससे हमारा फेस थोड़ा सा और ज़्यादा वाइट हो जाएगा। और अभी हम डन कर लेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छे से गोरा बना लिए अपने फ़ोटो को, और ऐसे करके अपने अपने फ़ोटो को गोरा बना सकते हैं। देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर स्मूथ भी देख सकते हैं, फेस एकदम अच्छे से स्मूथ हो गया है। अगर यहाँ से स्मूथ करेंगे ना तो ऑटोडेस्क से अच्छा होता है, ठीक है। उसमें से थोड़ा सा इधर उधर ब्लैक ब्लैक आने लगता है, कभी कभी ऐसा होता है, लेकिन यहाँ से करेंगे तो एकदम परफेक्ट रियलिस्टिक स्मूथ होगा, ठीक है ना। तो ये है प्रोसेस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अभी हम चलेंगे यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे इफेक्ट में टेक्सचर एंड क्लियरिटी को ऐड करेंगे थोड़ा बहुत। ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे डिटेल्स पे चलेंगे, शार्पनेस को बढ़ा के डिटेल्स को हंड्रेड परसेंट बढ़ा लेंगे और नॉइज़ रिडक्शन को ऐसे थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने इतना काम कर लिया। अभी हमको क्या करना है, इस वाले एप्लीकेशन में कुछ भी नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। अभी सिंपली हम इसको शेयर करेंगे अपने picsart एप्लीकेशन में। देखिए एक ही एप्लीकेशन में मैंने कितना सारा काम किया और आप लोगों को सिखाया, ठीक है। अब picsart में थोड़े बहुत पीएनजी को ऐड करने के लिए लेके जाना है, क्योंकि यार पीएनजी लाइटरूम में ऐड नहीं होता, आप लोगों को पता है। तो पीएनजी मैं यहाँ पे ऐड करूँगा। कैसे कैसे कौन सा पीएनजी ऐड करना है वो भी आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा। और जो भी पीएनजी ऐड करूँगा वो आप लोग को इजीली टेलीग्राम पे मिल जाएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है Alone Design, आप लोग वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा पीएनजी को यूज़ कर लेता हूँ। तो पीएनजी यूज़ करने के लिए सबसे पहले ऐड करना पड़ता है। तो ऐड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देख सकते हैं ऐड फोटो का एक ऑप्शन है, इस पर हम ओके करेंगे और जब इस पर क्लिक करेंगे तो ये सीधा मेरे गैलरी में लेके जाएगा, वहाँ से हम फोटो को ऐड करेंगे। सो फाइनली गाइस देख सकते हैं यहाँ पे चार पीएनजी है, ठीक है ना। चारों को हम अपने गैलरी में से ऐड किए। ये चारों आपको टेलीग्राम पे मैं दे दूंगा, टेलीग्राम से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, कुछ पीएनजी यहाँ से लेंगे। तो स्टिकर वाले ऑप्शन पे चले जाना है और यहाँ पे सर्च करना है रोज़, ठीक है ना। यहाँ पे हम लिखेंगे रोज़, रोज़ लिख के सर्च करेंगे तो बहुत सारे रोजेस पीएनजी हमारे सामने आ जाएंगे, ठीक है। इसमें से किसी एक पीएनजी को आपको ले लेना है, ठीक है ना। जो भी आप लोग को पसंद आए, जो भी आप लोग को अच्छा लगे, इसमें से कोई एक रोज़ वाला पीएनजी आप लोग उठा लीजिएगा, ठीक है। और उसको ऐड करना है, जो कि मैं देखिए मैं ऊपर ही ले लेता हूँ, ये वाला पीएनजी को ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। यही मुझे अच्छा लग रहा है। हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे कुछ इस टाइप से ऐड करेंगे, ठीक है। देख देख सकते हैं ऐड कर लिए। अब इरेजर वाले ऑप्शन पे चले जाना है, हार्डनेस को थोड़ा सा बढ़ा लेना है 95, और यहाँ से हम क्या करेंगे, खूब अच्छे से इरेज कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा इरेज हो गया तो इसको हम छोड़ देंगे। ऐसे हम लोग इरेज करेंगे जैसे कि लगेगा कि हमारे हाथ में है, ठीक है ना। और हम डन कर लेंगे। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक पीएनजी हमने अपने गैलरी से ऐड किया, तो इसको हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। देखिए इसको ऐड कैसे करना है वो भी आप लोगों को बता देते हैं। तो थोड़ा सा इसको छोटा कर लेना है, छोटा करके बस इसको ऐड करना है। इसका जो आग है फायर वाला नीचे का, उसको ऐसे करके ऐड करना है घुमा के, और बाकी का जो एक्स्ट्रा पार्ट इसमें है उसको हम इरेज कर लेंगे, देख सकते हैं। और यहाँ पे जो स्मोक है ना, इसको भी इरेज कर लेना है, क्योंकि ये थोड़ा ओवर ही लग रहा है, बेकार लग रहा है, तो इसको हम नहीं रखने वाले हैं। डन कर लेंगे। देख सकते हैं लग रहा है कि जल रहा है। अब हम क्या करेंगे, इस वाले पीएनजी को हम यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ इसको ऐड कैसे करना है। ये वाला पीएनजी जो है ये बहुत ही अच्छा है, थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं बताता हूँ आप लोगों को कैसे ऐड करना है। तो नीचे चला गया, ठीक है ना, तो उसको मैं बाहर निकालता हूँ। कभी-कभी ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है तो मैं इसको निकाल लेता हूँ, ठीक है, निकल गया। अब हम फिर से इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। करने के बाद दोस्तों इसको क्या करना है, मूव अप कर लेना है, ठीक है, ऊपर रखना है और यहाँ पे कुछ इस टाइप से लगा लेना है। इसका एक और डुप्लीकेट बनाएंगे और नीचे की साइड में यहाँ पे लगा लेंगे। देख सकते हैं एकदम अच्छे से लग रहा है कि एकदम जल रहा है, ठीक है ना। अब जलने के बाद ये वाला स्मोक पीएनजी है, इसको हम क्या करेंगे, स्क्रीन पे कर लेंगे इसका वो वाला, ठीक है ना, स्क्रीन पे करेंगे और यहाँ पे इसको चाहें तो हम लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये भी थोड़ा सा ओवर लग रहा है तो हम इसको हटा देंगे, ठीक है। देखिए हम इसको हटा लेते हैं, हट गया। अब दोस्तों इसको हमको डिलीट कर देना है, ठीक है। फिर से हमको स्टिकर में चलना है, यहाँ पे लिखना है ब्रोकन, ठीक, ब्रोकन लिख के सर्च करना है। जब आप लोग ब्रोकन लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत सारा टेक्स्ट पीएनजी खुल के आएगा, ठीक है। इसमें से कोई एक चूज़ करना है जो कि अच्छा लगे और उसको ऐड करना है, ठीक है। तो जैसे कि मैं ये वाला ऐड करने वाला हूँ तो इसको मैं ले लेता हूँ, ठीक है। अभी देखिए मैं क्लिक किया हूँ, आ गया। अब इसको ऐड करने के बाद यहाँ पे एक बॉर्डर दे देना है, बॉर्डर वाले पे ऐड करके और यहाँ पे कुछ इस टाइप से एडजस्ट कर लेना है। देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है। और एक और पीएनजी ऐड कर लेंगे, ठीक है। देखते हैं कोई और पीएनजी मिल जाता है तो ऐड कर लेंगे। सारा चीज़ मतलब हम इसी में से ऐड किए हैं। आप लोग इसमें सर्च करेंगे ब्रोकन तो बहुत सारा चीज़ मिल जाएगा, आप लोग इसमें से ऐड कर सकते हैं। सो गाइज एक पीएनजी ये था, इसको भी हम ऐड कर लेते हैं। ये ब्रोकन लिखने पे ही आता है ये भी, ठीक है ना। थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आप लोग को मिल जाएगा, तो ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। हमने दोनों पीएनजी को ऐड कर लिया काफ़ी अच्छा से। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे स्मोक, ठीक है। जो भी है यहीं से आप लोग को मिल जाएगा। स्मोक लिखेंगे, स्मोक लिखने के बाद आपको पीएनजी मिलेगा, स्मोक का भी बहुत ही अच्छा पीएनजी मिलेगा जिसको हम ऐड करने वाले हैं इसमें, ठीक है ना। तो थोड़ा सा देख लेते हैं कौन कौन सा पीएनजी आ रहा है इसमें स्मोक वाला। उसके बाद से किसी एक को इसमें से उठाते हैं और ऐड करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा पीएनजी, अभी तो कोई दिख नहीं रहा अच्छा से। सो गाइस देख सकते हैं ये वाला है और ये वाला है, ठीक है। दोनों में से कोई ऐड कर सकते हैं, तो मैं इसी को ऐड कर लेता हूँ। इसको ऐड करने के बाद देख सकते हैं इसका हमको स्मोक बस रखना है, ठीक है ना। स्मोक को क्या करेंगे हम कुछ इस टाइप से यहाँ से लगा देंगे और इरेजर वाले ऑप्शन पे चलेंगे, हार्डनेस को बढ़ाएंगे और हम ऐसे इरेज कर लेंगे, ठीक है। हार्डनेस को हमको बढ़ा के नीचे का जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट होता है सब हम इरेज कर लेंगे, ठीक है। देख सकते हैं स्मोक पीएनजी लग गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि हाँ मतलब स्मोक हो रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे करके आप लोग स्मोक ऐड कर सकते हैं और डन कर लेना है, ठीक है। अभी एक पीएनजी और छूट रहा है जो कि यहाँ पे है, ठीक है ना, हैंड प्लास्टर, ठीक है। तो सेम उसको भी यहीं पे ऐड करना है, ठीक है ना। यहाँ पे लिखेंगे तो आ जाएगा, ठीक है ना। आ गया, देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर ही आया है, इसको हमको ले लेना है, ठीक है। और कुछ इस टाइप से यहाँ पे लगा लेना है। देख सकते हैं मैंने इसको भी लगा लिया और डन कर लेना है। ये भी पीएनजी लग गया, काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब हम क्या करेंगे ना, सिंपली ड्रॉ टूल में चलेंगे और फोटो को थ्री डॉट पे क्लिक करके सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद इस फोटो को हम कहाँ पे ऐड करेंगे, अपने इस स्नैपसीड एप्लीकेशन में। सो गाइज हम आ चुके हैं स्नैपसीड एप्लीकेशन में। इसमें आने के बाद हम सबसे पहले क्या करेंगे, टेक्सचर एंड क्लियरिटी को ऐड करेंगे, ठीक है। देख सकते हैं दोनों ऐड करेंगे और यहाँ पे व्यू एडिट पे क्लिक करके और डिटेल्स पे क्लिक करके और हम क्या करेंगे, अपने हेयर पे ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। हेयर को थोड़ा सा हमको एच डी क्वालिटी में बनाना है, ठीक है ना, तभी जाके अच्छा लगेगा, ठीक है। मैंने हेयर पे अप्लाई कर लिया, डन कर लेंगे। अभी क्या करना है ना, अभी नेक्स्ट प्रोसेस में आप लोगों को स्टाइल लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर जब क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन आपके सामने खुल के आएगा, ये वाला, इस पर लिखा होगा पॉप, ठीक है। इस पर क्लिक कर लीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमारा फोटो और भी ज़्यादा डार्क हो गया, ठीक है। अब डन कर लेंगे। इसको एक बार ऐड करना था, मैंने ऐड कर लिया। फिर से हम टूल्स पे चलेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है पोर्ट्रेट, इस पर हम क्लिक करेंगे। एक बार क्लिक करने के बाद इसको क्या करना है, फिर स्किन स्मूथिंग को थोड़ा सा बढ़ा लेना है, आई क्लियरिटी को कम कर लेना है। सो देख सकते हैं इसको भी मैंने काफ़ी अच्छे से ऐड कर लिया। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे एक कर्व का ऑप्शन दिखता है, ठीक है ना, कर्व वाले ऑप्शन पे चलेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, रेड वाले टोन को ले लेंगे, ठीक है। और कुछ इस टाइप से थोड़ा सा हम नीचे की तरह स्लाइड कर लेंगे, ठीक है, नीचे की साइड में कर लेंगे, ठीक है। थोड़ा सा हम कलर अपना चेंज कर रहे हैं, ठीक है ना, तो ऐसे कर लेंगे। थोड़ा सा ये ज़्यादा हो गया, इसको रखते हैं। ब्लू टोन को थोड़ा सा इधर उधर करके देखेंगे तो ये रहा टोन हमारा, ठीक है। ऐसे कर लेंगे और डन कर लेंगे। देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं आपका फ़ोटो बन के हो चुका है तैयार। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। तब तक के लिए मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching and love you all.